और हम रोटरी के लिए हमेशा बोलते रहते हैं, रोटरी के लिए कुछ करो, रोटरी के लिए कुछ करो। तो आज ये कि लोगों को बिजी रखो, लोग डिप्रेशन में नहीं जाने चाहिए, इसके लिए आज ये दूसरा Kavi sammelan रोटरी मिड टाउन के प्लेटफॉर्म पे हम लोग कर रहे हैं। मैं आप सबका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और मेरे साथी जो बहुत बड़े बड़े मोटे मोटे लिफाफे लेकर कविता पढ़ते रहे हैं, लेकिन देखिए वक्त की मार क्या हो गई है। आज हमको ये जूम पर आकर कविताएं सुनानी पड़ रही है और आगे का क्या भविष्य होगा मैं कह नहीं सकता हूं। पर आप ये मान के चलिए कि दिन अच्छे भी आएंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। मैं आज एक नया प्रयोग कर रहा हूं। आज मैं आपके बीच में कवि के रूप में रहूंगा, संचालन नहीं करूंगा। आज एक युवा कवि, फरीदाबाद के निवासी, भिवानी के रहने वाले Sachin Mehta Shaleen, IT engineer है, मोटिवेशनल स्पीकर है, बहुत अच्छा बोलता है। मैं चाहता हूं कि आज के Kavi sammelan का संचालन हम सौंप दें सचिन मेहता को। Sachin, over to Sachin.
Lovely, welcome Sachin sir.
Ji ji Ji, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं Sachin Mehta शालीन, आपका होस्ट एंड दोस्त आज के Kavi sammelan का, आप सबका पुनः स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और हास्य Kavi sammelan दूसरा, द्वितीय हास्य Kavi sammelan रोटरी क्लब की तरफ से आज आपको हंसाने के लिए सब तैयार हैं यहाँ पर। और मैं इसी बात से अपनी बात शुरू करूंगा कि एक बहुत बड़े रचनाकार हैं कन्हैया लाल जी सेतिया, और उन्होंने कहा, राजस्थानी भाषा के रचनाकार हैं, उन्होंने कहा कि एक बार हंसते हुए होठों ने रोती हुई आंखों से पूछा कि हे आंखों, तुम हमेशा रोती रहती हो और हमें देखो, हम हमेशा हंसते रहते हैं। तो रोती हुई आंखों ने उन हंसते हुए होठों से कहा कि ऊंचे खानदान में और नीचे खानदान में यही तो फर्क होता है।
क्या बात है सर, क्या बात है,
जी। और उनकी इसी बात को आगे बढ़ाया जयपुर के एक वरिष्ठ कवि हैं सुरेंद्र दुबे जी। तो उन्होंने कहा कि आंसू का जन्म, देखिए आंसू का जन्म आंख से होता है, आंसू का जन्म आंख से होता है और गालों पर वो पूरी जिंदगी बिताता है और होठों पर आकर मर जाता है। और कुदरत का करिश्मा देखिए कि जिन होठों पर आकर आंसू अपना अस्तित्व मिटाता है, उन्हीं होठों से मुस्कान का जन्म होता है। तो इसी बात पर जी
वाह वाह, क्या बात है भाई, क्या बात है सचिन,
क्या बात है सर, क्या
जी
ग्रेट ग्रेट।
बात है।
धन्यवाद। तो आज इस Kavi sammelan में रस की, मैं कहूंगा कि ये Kavi sammelan रस की उस नदी का नाम है जो आंसू और मुस्कान के किनारों के बीच में है।
वो जी चलो
और जब वो पूरे वेग के साथ बहती है तो वीर रस आता है, और जब वो मंद गति से बहती है तो श्रृंगार रस आता है। और मैं कहूंगा कि जब वो कभी बहती है और कहीं नहीं बहती तो वहां हास्य रस का जन्म होता है। तो आज रस की इस नदी में आज आपको हास्य रस मिलेगा और हर तरीके का रस मिलेगा। मैं कहूंगा कि <clears throat> चाहे कितनी तेज हवा हो, चाहे कितनी तेज हवा हो, पक्षी उड़ ही जाते हैं और दृढ़ संकल्पी के पग उसको मंजिल तक पहुंचाते हैं। और जहां हौसलों में दृढ़ता हो, दूर वहां से रहता डर, और जल में जल की रानी के पख खुद ही राह बनाते हैं।
मैं एक निवेदन कर दूं, मेरे मित्रों से एक निवेदन करना चाहता हूं।
Welcome Baljeet ji.
हम कवियों को ताली सुनने की आदत है, उसके बिना हम कविता पाठ नहीं कर सकते हैं। अब इसमें ताली तो नहीं है पर चैट बॉक्स है, उसको ही आप ताली मानकर वहां पर वाह वाह, कुछ अच्छा लगता हो तो बढ़िया है, शानदार है, आप ताली दें या गाली दें पर चैट बॉक्स में कुछ ना कुछ बोलें, चुपचाप ना बैठे, मेरा निवेदन है।
और छुटका हमारा जो सचिन भाई है, क्या बढ़िया संचालन कर रहे हैं सचिन। और सचिन तुम अपने नाम के आगे शालीन लगाते हो, भाई तुम्हारे चेहरे पे ही शालीनता लिखी है, जरूरत क्या है, या तो बदमाशी लिख दो वहां।
चार पंक्तियां रखता हूं और मैं फिर उनको निवेदन करूंगा कि देश के खातिर मर मिटने से भी कभी नहीं वो डरता है, देश के खातिर मर मिटने से कभी नहीं वो डरता है, और देश प्रेम में जीता है जो देश प्रेम में मरता है। और भारत भू के योद्धाओं को सादर नमन करे शालीन, जन्मभूमि से करे दगा जो जहन्नम में वो तड़पता है, जहन्नम में वो तड़पता है।
कमाल है, वाह
चार पंक्तियां रखूंगा अपनी कि जड़ों से दूर रहने पर सभी मगरूर होते हैं, जड़ों से दूर रहने पर सभी मगरूर होते हैं, और नई शाखा नए पत्ते नए फल दूर होते हैं।
वाह,
उसी परिवार के बच्चे, उसी परिवार के बच्चे करें माँ बाप की सेवा, जहां पर संस्कारों के कलश भरपूर होते हैं।
क्या यार, क्या संचालन हो रहा है, कमाल है भाई, वाह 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 वाह
वाह वाह वाह वाह वाह
क्या
वाह वाह वाह,
वाह वाह वाह।
बात है, क्या बात है साहब।
बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।
कोई जवाब नहीं है।
और मैं सबसे निवेदन करूंगा, जो भी आज हमारे बीच श्रोता यहाँ उपस्थित हैं, वो ऐसा मूक बनकर ना बैठें, क्योंकि हम कवि मित्रों को, हमें सब कवियों को आप की तालियां ही उत्साहित करती हैं, और हमें लगता है कि आप हमारी जो भावनाएं हैं वो राष्ट्र की भावनाएं हैं, वो आपके दिल की भावनाएं हैं, वो हमने कलम के माध्यम से उतारी हैं और आज आपके बीच हम प्रस्तुत कर रहे हैं। तो आप तालियों के माध्यम से चैट बॉक्स में, देखिए डिजिटल जमाना है तो तालियां भी डिजिटल होती हैं आजकल, तो चैट बॉक्स में आप तालियों के माध्यम से हम सबका, कवियों का उत्साह बढ़ाते रहिए।
और ताकि आपको भी आनंद आए और कवियों को भी आनंद आए।
5 मिनट और ले लीजिए, 5 मिनट और ले लीजिए।
वाह
अरे
बोलिए बोलिए बलजीत बोलो।
वाह वाह जी।
एक छोटी सी बात कहना चाह रही हूँ, योगी लोग चर्चा करते हैं तो मैं चाहती हूँ सिर्फ कवियों के ही खोल दीजिए, ताकि एटलीस्ट
कोई बात नहीं ना,
कवियों के खुले हैं, खुले हैं, खुले हैं,
कवि अपना।
कवियों के माइक खुले
कवियों के तो खुले, आप बोल
सबके खुले हैं।
हैं,
नहीं रही पूरी कविता में बोली नहीं आप, कवियों के खुले।
अरे मुझे तो ये लगा ना कि म्यूट पड़ी हूँ तो मैं,
हाँ जी। नहीं नहीं नहीं, आप कैसे नारी शक्ति,
नहीं नहीं नहीं, कवियों के खुले हुए हैं।
आपके
तुम पक्की
नारी शक्ति
आशीर्वाद की
सरदारनी हो।
कैसे म्यूट हो सकती है?
ध्वनि ने।
लेकिन अगर सचिन ने देखा हो तो मैं पूरे उसमें बीच में तालियां बजाती थी।
वाह क्या
अच्छा
तो
जी जी जी, आपकी तालियां भी थी और नारी शक्ति कभी म्यूट हो ही नहीं सकती, ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
नहीं,
म्यूट हो ही नहीं सकता।
और इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए मैं चार पंक्तियों से अगले कवि को बुलाना चाहूंगा। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वो आएं और अपनी काव्य धारा से हम सबको बताएं कि वो क्या सोचते हैं, उनके क्या विचार हैं, और हमें हंसाएं। और वो अगले जो कवि हैं मेरे गुरु हैं, अंतर्राष्ट्रीय कवि हैं, अंतर्राष्ट्रीय संचालक हैं, और मैं चार पंक्तियों से उन्हें बुलाता हूं जी कि शूल में भी फूल का आभास होना चाहिए, शूल में भी फूल का आभास होना चाहिए, और खुशबुओं का जिंदगी में वास होना चाहिए, और दोस्ती में प्यार की हो भावना कुछ इस तरह, दोस्ती में प्यार की हो भावना कुछ इस तरह कि दोस्त हो तो दोस्त पर विश्वास होना चाहिए।
क्या बात है, क्या बात।
आदरणीय चेतन जी, आदरणीय Rajesh Chetan जी, प्लीज आइए सर, स्वागत है आपका।
राजेश भाई स्वागत है।
Welcome welcome Rajesh भाई।
आप सबका धन्यवाद और बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं सचिन, शालीन और सुरेश जी, आपको इस प्रयास के लिए साधुवाद देना चाहता हूं।
जी धन्यवाद
Thank you sir, thank you very much.
और मेरे बाल सखा अशोक भवानी वाला भी सुन रहे हैं, उनका भी अभिनंदन करता हूं।
मैं भी अभिनंदन करता हूँ, मेरे बहुत पुराने मित्रों में से हैं।
अशोक भवानी वाला को अनम्यूट कर दो भाई,
<laughs>
जी।
वो भी उनको अनम्यूट कर दो। अशोक भवानी वाला को अनम्यूट करो।
अशोक जी अनम्यूट है, अनम्यूट है
भवानी वाला
Thank you very much,
हो गए हो गए।
ji, Unmute है।
thank you.
अशोक भैया कुछ कहना है तो कहो।
आप सबको प्रणाम करता हूँ, आपको सुन रहा हूँ, बड़ा मजा आ रहा है।
अच्छा एक काम करो, दर्शना गुप्ता जी को भी अनम्यूट कर दो,
<laughs> अच्छा, नारी शक्ति चुप करा रहे हो आप?
<laughs> नहीं नहीं, चुप नहीं करा रहे, भाभी
उनको अनम्यूट कर दो, दर्शना गुप्ता को अनम्यूट कर
नहीं नहीं, ये अपने
तो
अच्छा
श्रोता अनम्यूट करवा रहे हैं।
दो। <laughs>
<laughs> वाह
भाभी जी का खोल दो भाई जरूर एक।
जीवन में हंसना बहुत जरूरी है। और बलजीत पक्की सरदारनी है, आज उसने ये प्रूव कर दिया।
जी,
हाँ, एक बात सुनो, मुझे प्रूव करने की जरूरत है?
क्या
आप सबको विश्वास होना चाहिए ना।
ठीक बात है। तो समय महेंद्र भाई इस कवि सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहे हैं, उनको हमने भरपूर सुनना है। मैं थोड़ा सा समय लूंगा केवल आप लोगों का। और जीवन में हंसना बहुत जरूरी है
स्वागत।
जी,
और हंसने का वरदान भगवान ने केवल और केवल मनुष्य को दिया है, और कोई हंस नहीं सकता। कोई गधा आपको हंसते मिल जाए तो मानिए कि मनुष्य होने जा रहा है, और कोई मनुष्य आपको मनहूस दिखाई पड़े।
वाह वाह।
हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कोरोना में ज्यादा हंसना पड़ेगा आपको। आइए कुछ पंक्तियां सुनाता हूँ
जी,
हेलो।
कि मनु रूप धरती पर आना किस्मत है, मनु रूप धरती पर आना किस्मत है, हिंदुस्तान का आबोदाना किस्मत है,
क्या बात
वाह
जी, वाह,
बार बार ईश्वर ने इसको चूमा है, बार बार ईश्वर ने इसको चूमा है, इस धरती को शीश झुकाना किस्मत है, बड़े बड़े लोगों को अब तक झेला है, चेतन जी को सुनकर जाना किस्मत है,
<laughs>
और गुमसुम गुमसुम कब तक यूं ही बैठोगे, गुमसुम गुमसुम कब तक यूं ही बैठोगे, ताली के संग ताल मिलाना किस्मत है, और डॉक्टर से दिल को कब तक
वाह वाह वाह
क्या बात है,
खुलवाओगे, डॉक्टर से दिल को कब तक खुलवाओगे, मिलकर यारों से बतियाना किस्मत है।
क्या बात है सर, क्या
वाह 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 वाह
क्या बात है सर।
वाह वाह वाह,
वाह वाह वाह,
वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
एक छोटी सी हजल सुनिएगा। और जो देश के नेताओं के अलग अलग रंग दिखाई पड़ते हैं, मैंने वो प्रस्तुत करने का प्रयास किया है, सुनिएगा।
स्वागत आपका।
आप पार्टी के थोड़ी देर उससे बाहर निकलकर सुनना तो आनंद ज्यादा आएगा। बात बात में बात बनाना उनके बस की बात नहीं, घर के लोगों को समझाना उनके बस की बात नहीं। राहुल बाबा चुपके चुपके बैंकॉक जा सकते हैं, राहुल बाबा चुपके चुपके बैंकॉक जा सकते हैं, पर दुल्हन के घर तक जाना उनके बस की बात नहीं।
जी, उनके बस की, वाह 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 वाह,
पर दुल्हन के घर तक जाना उनके बस की बात नहीं।
कमाल कमाल,
कांग्रेस की कुर्सी छोड़ी फिर कुर्सी पर आप बैठी, पर सत्ता की कुर्सी पाना उनके बस की बात नहीं।
हाँ हाँ, उनके बस की, वाह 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 वाह,
उनके बस की बात नहीं।
वाह वाह वाह।
कमाल,
और फ्री बांटकर कुर्सी में फिट होने की तैयारी है। मैं केजरीवाल साहब की बात कर रहा हूँ, केजरीवाल मेरे गांव के भिवानी के हैं। जहां जहां मैंने बताया केजरीवाल मेरे गांव का है, लोगों ने मुझे कूटा, मैं कई बार पिट चुका हूं।
अरे <laughs> क्या बात,
तो आजकल मैं बोलता हूँ पड़ोस के गांव का है। फ्री बांटकर कुर्सी में फिट होने की तैयारी है, शाहीन बाग में जाकर आना उनके बस की बात नहीं।
वाह
लगा टोपिया मस्जिद दरगाह घूम रहे सारे नेता, मोदी को टोपी पहनाना उनके बस की बात नहीं।
सबके बस की बात नहीं। क्या बात है, वाह
उनके बस की बात नहीं।
मोदी को टोपी
वाह वाह
वाह वाह वाह,
पहनाना उनके बस की बात नहीं। बंग शेरनी छीछी करती गली गली में घूम रही, मोटा भाई से टकराना उनके बस की बात नहीं।
वाह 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 वाह।
उनके बस की, क्या बात है।
और बोलना चाहता हूँ, रुपया पिटता देख देख कर सीता माँ शर्मिंदा है। मैं निर्मला सीतारमण की बात कर रहा हूँ। रुपया पिटता, सुरेश जी सुनना मेरी बात को ध्यान से, रुपया
जी जी,
जी सर।
पिटता देख देख कर सीता माँ शर्मिंदा है, इकोनॉमी पटरी पर लाना उनके बस की बात नहीं। और मरकज वालों के कारण ही भारत माँ संकट में है, साथ के सर पे लठ बजवाना उनके बस की बात
उनके बस की बात नहीं।
उनके बस की बात नहीं।
वाह वाह वाह,
बहुत बहुत धन्यवाद।
वाह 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 वाह।
Over to Sachin Mehta.
जी जी जी, बहुत सुंदर।
एक आध कविता और सुनवाओ जी चेतन जी से।
जी, एक कविता और सुनाइए, एक कविता। आपके पास 5-7 मिनट और समय है, प्लीज।
मेरे पास 5 मिनट का समय और दे दिया आप लोगों ने।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
भैया कोई बात थोड़ी है, आप ऐसे थोड़ा थोड़ा जल्दी छुटकारा पा लोगे।
<laughs> देने वाले आप ही हो, लेने वाले आप ही हो।
<laughs> पूरा पूरा लिफाफा लिफाफा नहीं मिलेगा भाई साहब इतने तक, ऐसे नहीं।
अच्छा, मैं सुना दूंगा, मैं सुनाऊंगा जरूर।
<laughs>
मैं ये चाहता हूं कि महेंद्र भाई को एक बार हम समय दे दें, मैं तो इस कार्यक्रम में होस्ट हूं।
एक छोटी सी कविता सुना दो, फिर महेंद्र भाई को सुनेंगे प्लीज।
अच्छा, मैं छोटी कविता सुना देता हूँ।
जी जी, स्वागत
मैंने एक कविता, हाँ क्या बोल रही हो बलजीत? बलजीत क्या कह रही हो?
वो तो दूसरी तरफ बातें कर रहे हैं, आप इधर इधर बोलो। आपको
अच्छा, मेरी जो सिग्नेचर पोएम है उसके दो बंद आप सुनिएगा केवल, जिसने राजेश
स्वागत।
स्वागत स्वागत।
को चेतन बनाया, या अशोक भाई के आग्रह पर मैं सुना रहा हूं।
क्या बात।
जी
और आजकल हम टीवी पर रामायण देख रहे हैं और उसके दो बंद सुनिए।
हाँ,
जी,
मैंने कभी ये कहा था कि राम का मतलब ये है, राम का मतलब बन गए तो बन गए।
बढ़िया बढ़िया कविता है, बढ़िया।
वाह।
बहुत बढ़िया।
तो दो बंद सुनाता हूं।
जी।
माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था, मातृभूमि की रक्षा करने प्रभु को वन में जाना था।
वाह।
तो किसने गंगा तट पर जाकर केवट का सम्मान किया? वो निषाद को किसने अपनी मैत्री का वरदान दिया? गिद्धराज को प्रेम प्यार से किसने गले लगाया था?
आहा,
भिलनी के बेरों को किसने भक्ति भाव से खाया था?
हाँ हाँ,
वाह,
वनवासी और दलित जनों पर अपना प्यार लुटाना था। माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना।
बहाना
वाह,
वाह वाह
था।
कमाल
वाह वाह वाह
वाह वाह वाह वाह वाह वाह।
कमाल, वाह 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 वाह,
वाह वाह
आजकल महिलाओं का काम बहुत बढ़ गया है घरों में।
बहुत सुंदर।
लोग कहते हैं कि ताजमहल मोहब्बत की निशानी है। Rajesh Chetan कहते हैं ताजमहल बाकी सब तो ठीक है, मोहब्बत की निशानी कभी नहीं हो सकता, क्योंकि शाहजहां ने मुमताज के मरने के बाद 3 शादियां और की, इसका नाम मोहब्बत नहीं होता। मोहब्बत की कोई निशानी है तो राम सेतु है।
वाह वाह।
हमारे प्रभु राम ने सीता जी की याद में समुद्र के सीने पर पुल बना दिया, मोहब्बत की
वाह।
जिंदाबाद। वाह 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 वाह।
निशानी वो है। पंक्तियां सुनिए।
हाँ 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 हा हा, क्या बात, वाह
अगर प्यार करना है तुमको राम सिया सा प्यार करो, वनवासी हो गई पिया संग सीता सा व्यवहार करो।
वाह,
और जंगल जंगल राम भटकते सीता को किसने देखा, अश्रुधार नैनों से बरसे विधि का ये कैसा लेखा। राम सिया का जीवन ही तो
क्या बात।
वाह,
प्यार भरा नजराना था, माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना।
केवल एक बहाना था। एक छंद और सुना दो
वाह वाह वाह,
बहाना,
भाई
बहुत बढ़िया,
वाह,
साहब, इसका एक छंद और सुना दो।
बहुत बढ़िया,
क्या बात, क्या बात,
वाह वाह।
ना बार बार आवाजें देते दर्शना दर्शना।
राम की कविता, वाह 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 वाह।
हाँ जी, हाँ जी, आगे बढ़िए मेहता जी।
वाह।
एकदम बढ़िया।
अच्छा आगे बढ़िए।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। कहीं से थोड़ा सा नॉइस आ रहा है, मैं म्यूट कर देता हूँ कुछ लोगों को। जी, तो बहुत सुंदर, बहुत कमाल, छा गए आप कि छा गए आप।
राजेश भाई जिंदाबाद।
और हम इसी क्रम में Ji.
Thank you, thank you, thank you sir, thank you.